नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। चारों ओर Asia Cup 2023 में भारत की जीत के चर्चे हो रहे हैं। भारत को एशिया कप का खिताब जिताने में तेज गेंदबाज Mohammed Siraj ने अहम योगदान दिया है। पहले गेंदबाजी करने उतरी भारत की ओर से सिराज ने सात ओवर में 21 रन देकर छह विकेट अपने नाम किए। इस दौरान उन्होंने एक मेडन ओवर भी फेंका। सिराज के इस शानदार प्रदर्शन पर हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबादी भाषा में उनकी जमकर तारीफ की है। ओवैसी ने ट्वीट करते हुए लिखा, हैदराबादी भाषा में पासा पूरा श्रीलंका को खोल दिए। इसके अलावा उन्होंने ट्वीट में सिराज को मेंशन भी किया। बता दें कि सिराज भी हैदराबाद से ताल्लुक रखते हैं। सिराज ने फर्स्ट क्लास Cricket भी हैदराबाद के लिए ही खेला है। वहीं उन्हें आईपीएल डेब्यू भी सनराइजर्स हैदराबाद से ही किया था। सिराज ने पारी के चौथे ओवर में चार विकेट अपने नाम किए। इसके बाद उन्होंने छठे ओवर में पांचवां और बारहवें ओवर में छठा विकेट चटकाया। सिराज ने श्रीलंका के पथुम निसांका, कुशल मेंडिस, समाराविक्रमा, असालंका, धनंजय डी सिल्वा और कप्तान दासुन सनाका को पवेलियन की राह दिखाई। सिराज की इस शानदार गेंदबाजी के चलते भारत ने श्रीलंका को 15.2 ओवर में 50 रनों पर ऑल आउट कर दिया। जवाब में भारत ने 6.1 ओवर में बिना कोई विकेट गंवाए लक्ष्य हासिल कर खिताब अपने नाम कर लिया। वहीं भारत के लिए ओपनिंग पर आए शुभमन गिल ने तीन चौके की मदद से नाबाद तेईस रन बनाए और ईशान किशन ने छह चौकों की मदद से नाबाद सत्ताईस रनों की शानदार पारी खेली। गौरतलब है कि Mohammed Siraj भारत के लिए तीनों फॉर्मेट खेलने वाले खिलाड़ी हैं। उन्होंने अब तक 21 टेस्ट, 29 वनडे और 8 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले खेल लिए हैं। टेस्ट में उन्होंने उनसठ, वनडे में तिरपन और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में ग्यारह विकेट अपने नाम की हैं। सिराज ने नवंबर 2017 में अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू किया था, लेकिन जिस तरह से सिराज ने श्रीलंका और भारत के खिलाफ Asia Cup 2023 में अपना परफॉर्मेंस दिया है, उससे सिर्फ देश ही नहीं Cricket जगत में उनकी काफ़ी सराहना हो रही है और सिराज ने कई सारे रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहें InKhabar. धन्यवाद।